इस वीडियो को मोहम्मद रशीद की फरमाइश पर बनाया गया है। स्टूडेंट्स, अगर आप अधिक से अधिक जानकारी चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक अवश्य देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इस वीडियो में हम कैटल बफेलो के रिप्रोडक्टिव ट्रैक के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर ovary, fallopian tube, uterus of horn, cervix and AI gun passing की हम बात करेंगे। इसी के साथ हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिए, ताकि किसी और स्टूडेंट की भी अच्छे से हेल्प हो सके। मैंने एक रिप्रोडक्टिव ट्रैक बफेलो के अंदर से निकाल लिया है। आप देख रहे हैं इस वीडियो में कि यह एक फेलोपियन ट्यूब है जिसके अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। थोड़ा सा मैं सेट कर लेता हूं। इस वीडियो के अंदर आपको जितनी जानकारी हो सके उतनी जानकारी दी जाएगी। ये फेलोपियन ट्यूब है और इसके बाद ये ओवेरी है। ये ओविड इन शेप में कैटल बफेलो में पाई जाती है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस प्रकार की ओवेरी कैटल बफेलो में पाई जाती है। ये आपका सर्विक्स है जो पाँच से सात सेंटीमीटर तक होता है। स्पीसीज के साथ ये चेंज होता रहता है। ये देखिए, ये सर्विक्स होता है जिसके अंदर से हमें गन पास करनी होती है। सबसे पहला स्टेप भी इसके अंदर मुश्किल होता है और लास्ट का स्टेप भी मुश्किल होता है। वीडियो देखने के बाद आपकी यह मुसीबत कम हो जाएगी। सर्विक्स इसी पॉइंट के अंदर से आपको गन पास करनी होती है जो हॉर्न ऑफ यूट्रस में लेके जानी पड़ती है। ओवेरी, राइट वाली ओवेरी देखिए, ovoid in shape, ovoid in shape, इसके अंदर से ही ओवा रिलीज होता है। फेलोपियन ट्यूब कितनी थिन आकार की होती है और कम से कम ये देखिए हॉर्न ऑफ यूट्रस जिसके अंदर से एम्ब्रियो ट्रांसफर किया जाता है।
आपको मैं बार-बार इसीलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको जानकारी अच्छे से मिल सके और डीप जानकारी का आपको ज्ञान हो सके। Ovary ovoid in shape. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो थोड़ा लंबी हो जाने के कारण डरे नहीं, इसको पूरा देखें। देखिए थोड़ा सा ओविड इन शेप में आपकी ओवेरी नजर आती है। ये रिप्रोडक्टिव ट्रैक हीफर का रिप्रोडक्टिव ट्रैक है। देखिए ओवेरी किस लोकेशन पे जुड़ी होती है। कई बार जब हम एआई करते हैं तो साइज का पता लगाने के लिए हमें ओवेरी को देखना पड़ता है कि ओवेरी का साइज कम या ज़्यादा तो नहीं। देखिए किस तरह से लिगामेंट के साथ आपकी फ्लोपियन ट्यूब जुड़ी होती है। मैं तो इस बात से हैरान होता हूँ कि इतने ज़्यादा लिगामेंट के साथ जुड़ी होने के बाद भी प्रोलैप्स के केस हमें फील्ड में देखने को मिलते हैं। इसके बाद मैं आपको AI gun पास करना सिखाऊंगा। काफ़ी कॉम्प्ले-, कॉम्प्लिकेटेड केस रहता है। मोहम्मद रफ़ी, मोहम्मद रशीद ने देखिए किस तरह से मैं गन पास करने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे पहला पॉइंट, आपकी गन सर्विक्स के पॉइंट पर लगी होनी चाहिए। जित जब तक आपकी गन सर्विक्स पॉइंट पे नहीं लगेगी तब तक गन पास बिल्कुल नहीं होगी। और सबसे अच्छी बात, आप फोर्स बिल्कुल ना करें। अगर आप फोर्स करते हैं तो आपकी गन रिप्रोडक्टिव ट्रैक को इंजर कर सकती है। थोड़ा सा हिलाएं। ये जानकारी आपको रिप्रोडक्टिव ट्रैक के बारे में दी गई है। देखिए मैं किस तरह से हिलाता हूं, बिल्कुल भी AI gun आगे नहीं जा रही। देखिए थोड़ा सा मैंने किस, देखिए इस टाइप से आपको हिलाना है और साथ ही साथ गन पास हो गई थी।
उसी प्रकार मैं आपको एक दो बार और गन पास करना सिखाऊंगा। वीडियो को एंड तक जरूर देखें। देखिए मैं किस प्रकार से हिला रहा हूं। सबसे मेन रीजन होता है कि गन आपकी सर्विक्स पॉइंट पे ना लग के कहीं और पर जाने की कोशिश करती है। यही कारण होता है एक तो गन आपकी पास ना होने का। इस पॉइंट में अगर आपकी गन लगेगी तो ही गन आगे पास होगी, अन्यथा आपकी गन बिल्कुल पास नहीं होगी। देखिए इस प्रकार से आपको गन हिलानी है। हिलाते ही सर्विक्स के अंदर से गन पास हो गई। देखिए यही एक पॉइंट होता है जो आपको ध्यान में रखना होता है कि सर्विक्स की लोकेशन, ये आपको टाइम के साथ-साथ, देखिए मैं जितनी मर्जी फोर्स कर लूं इसके साथ, लेकिन गन पास होने का नाम नहीं ले रही। यह video B V S C V L D student के लिए एक काफ़ी ज्ञानपूर्वक साबित हो सकती है। देखिए इस प्रकार से आपको गन के साथ-साथ सर्विक्स भी हिलाना पड़ेगा। मैंने इसके अंदर कोई एडिटिंग नहीं की। देखिए इस प्रकार से आप सर्विक्स को हिलाएं, जब तक गन पास नहीं हो रही जब तक हिलाएं और फोर्स यहां पर अप्लाई करने की कोशिश ना करें। मेरे देखिए, ये देखिए इस प्रकार से आपको ऑलवेज ही हिलाना है, जब तक हिलाते रहना है जब तक आपकी गन पास ना हो। सबसे मेन पॉइंट इसके अंदर ये आता है कि आपकी गन सर्विक्स के बिल्कुल बीच में लगी हो। देखिए मैंने हिलाया और गन पास हो गई। जी हाँ, बिल्कुल गन पास हो गई है। इसकी मेन यही रीज़न होता है कि आप सर्विक्स को किस प्रकार से हिला रहे हैं। आप बिल्कुल ना डरें। अगर आप डॉक्टर के साथ हैं तो डरने की बिल्कुल कोशिश ना करें। सर्विक्स को अच्छे से पकड़ें और हिलाने की कोशिश करें, ऊपर से नीचे, नीचे से बाएं, बाएं से दाएं ले जाएं, ताकि सर्विक्स के अंदर से गन सरलता से पास हो सके।
वीडियो को एंड तक अवश्य देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जितना मर्जी आप फोर्स कर लो, गन पास नहीं होगी, गन पास नहीं होगी। आप कोशिश करते रहिए, आपके टाइम के साथ साथ सर्विक्स से गन पास होना अपने आप ही आ जाती है। सर्विक्स को थोड़ा दाएं से बाएं हिलाएं, बार बार हिलाएं ताकि गन पास हो जाए। देखिए आपने इस वीडियो में क्या सीखा, मैं आपको क्या बताना चाहता हूं। आप अपने फिंगर के साथ या अपने अंगूठे के साथ गन को देख सकते हैं कि सर्विक्स से अच्छे से पास हुई है या नहीं। देखिए मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, कैसे भी करें मुझे नहीं पता, पर सब्सक्राइब लाइक शेयर हो जाना चाहिए। देखिए सर्विक्स आपको किस प्रकार से नज़र आता है। अगर पॉइंट पे यही वो पॉइंट होता है जहां पे आपको AI gun रख के थोड़ा सा सर्विक्स को हिला डुला के गन पास करनी होती है। अगर आपकी गन इस सर्विक्स पॉइंट पे नहीं लगेगी तब तक आपकी गन पास नहीं होगी। देखिए गन पास हो गई है। एक गन पास ना हो कारण, गन पास ना होने का एक कारण ये भी है कि इसको मैंने बाहर निकाल रखा है, यानी कि ये लोकेशन से डिसलोकेशन हो गया है। आप ध्यान से देखिए और थोड़ा समझने की कोशिश करें। अब मैं आपको सर्विक्स को काट के दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आपका सर्विक्स, कैटल बफेलो का सर्विक्स नज़र आता है। थोड़ा सा तो कट गया है, थोड़ा और रह गया है, मैं इसको और काट लेता हूं। यार सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर बनता है। देखिए देखिए किस प्रकार से नज़र आ रहा है। देखिए वो पॉइंट किस प्रकार से नज़र आ रहा है। देखिए थोड़ा सा और काट देता हूं मैं अधिक जानकारी के लिए आपकी। देखिए मैंने उस पॉइंट को काट दिया। अच्छे से देखने की कोशिश करें। थोड़ा सा मैं और काट लेता हूं, थोड़ा सा पॉइंट और रह गया है। मैं इतनी ज़्यादा मेहनत सिर्फ आपके लिए कर रहा हूं। सब्सक्राइब लाइक ज़रूर बनता है। ये तीन पॉइंट होते हैं अंदर से जो आपकी गन को पास होने से रोकते हैं। देखिए किस प्रकार यहाँ पे आप सीमन को ड्रॉप कर सकते हैं। सर्विक्स पास हो जाने के बाद तीन ये पॉइंट होते हैं, ये छल्ले से टाइप होते हैं जो गन को पास होने से रोकते हैं और बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी बचाते हैं। देखिए अब मैं आपको AI gun पास करना सिखाता हूँ। सबसे पहला पॉइंट होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, उसके बाद यह दूसरे में, फिर उसके बाद तीसरे में अटक जाती है। अटकने का कारण होता है कॉम्प्लिकेटेड शेप। सर्विक्स की काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड शेप होती है। इन तीनों पॉइंट से अगर आप गन को पास करवाना सीख जाते हैं तो ही आप परफेक्ट, परफेक्ट, परफेक्ट बन सकते हैं। थोड़ा सा मैं और ऊपर करके दिखाता हूँ। देखिए पहला रिंग, दूसरी रिंग और तीसरी रिंग पास हो जाने के बाद ही आपकी गन पास हो सकती है, अन्यथा आपकी गन पास सकती है, अन्यथा आपकी गन पास होने में ओवेरी, ओविड इन शेप, ध्यान रखना फ्रेंड्स। फ्लोपिन ट्यूब, देखिए यही फ्लोपिन ट्यूब होती है जो आपको एग्ज़ाम में बार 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 इसी के बारे में पूछा जाता है। अगर फ्रेंड्स मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आने वाले टाइम में आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आता रहूं। Thank you for watching.